बिहार की सियासी पीच पर सांदार बल्ले बाची कर रहे हैं राज़त नेता तिजस्वी यादो इन दिनों अपनी जीवन संगनी को लेकर चर्चाम है बताते चले कि सनिमार को अचानक आजेडी के पटना इस्तित कर्याले में हलचल मच गई पता चला कि सादी के बाद पहली बार तिजस्वी यादो अपनी पतनी राशरी यादो के साथ पार्टी कर्याले आने वाले हैं इसके बाद से लालू प्रशाद यादो की छोटी बहु को लेकर बिहार की सियासत में करासों का बजार कर्म होने लगा हलाकि इस पर तुरंत भी राम भी लग गया क्यूंकि तेजस्वी यादो अकेले ही पार्टी ओफिस आये और कार्यकरताओं से मिले मतादा चले कि आजएडी के प्रदेश अध्यक जग्दन नंसी ने तेजस्वी को पत्नी सहीद पार्टी कर्याले में अमंतिर्द किया था तेजस्वी यादो को लगा कि अगर वो अपनी पत्नी को लेकर पार्टी ओफिस में आते हैं तो तुरंत ही राश्री के राजनीती में प्रवेश के संकेत की बात उठने लगेगी फिलहाल तेजस्वी यादो इस तरह की अटकलों को हवादेने के पचधर में नहीं थे यही राजनेतिक परिवेश से बिल्कुल अंजान है और इतने लोगों से मिलने जुने की आदी भी नहीं है लेकिन एक राजनेता की पत्नी के तोर पर राश्री इसका अच्छे से निर्वाहन जरूर कर रही है माना जा रहा है कि राजनेतिक परिवार से साध्य हो तो देश अव राश्री के बिहार की सियासत में उतरने की बात पर खुस होकर कहते हैं कि राश्री में बड़ो के समान करने का गुड़ है लोगों से मिलने जुनने का तरीका बिल्कुल अलग है सबको समान देना और लोगों से बिन्नमता के साथ मिलना उनकी खैसियत है ये बात उन्हें ब मिलन जारी है साधी के बाद से रासरी से मिलने पूरा बिहार से कर करता और नेता आ रहे हैं सीवनन तिवारे रेचल के राजनीती में आने की भी बात कहते हैं कि तिजस्वी की पत्नी ने लालू परिवार के घर को पूरा वाता वरन चेंज कर दिया है सबसे परचे करना सबसे मिलना बहुत संक्रात्मक है रेचल के आने से तजस्वी का जीवन जो है वो काफी खुसहाल है रेचल का समाज के पति दृष्टी कोन बिल्कुल अलग है सीवनन ने काया कि सियासत सेवा का एक रूप है अभी तक जो रेचल में जो दिखाई दे रहा है वो शंक्रात्मक है